केवल 16 की उम्र में अपने अभिने का लोहा मनवाने वाली डिमपल कपाडिया का जन 8 जून 1957 को हुआ था डिमपल कपाडिया ने सिनिमा में अंग प्रदर्शन तो खूब किया लेकिन उससे ज्यादा दमदार उन्होंने अभिने भी किया डिमपल ने 1983 में महस 16 साल की उम्र में फिल्म बॉबी से बॉलिवुड में डेब्यू किया पूरी फिल्म में उन्होंने शॉट ड्रेस पहनी थी इसके साथ ही वो फिल्म में बिकनी में भी दिखी थी डिमपल को फिल्म बॉबी के लिए फिल्म फियर बेस्ट आक्टर फीमेल का पुरुसकार भी मिला था इसके बाद डिमपल, सागर, जाबाज जैसी कई फिल्मों में भी बोल्ड अफ्तार में नज़र आई डिमपल ने मसाला फिल्मों के अलावा रुदाली, जखमी औरत, दृष्टी और कास जैसी फिल्मों में काम किया डिमपल ने महस सोला साल की उम्र में राजेश खन्ना से शादी कर ली डिमपल और राजेश खन्ना के पहली मुलाकात एहमदाबाद के नवरंगपुरा स्पोर्ट्स क्लब में हुई थी राजेश खन्ना सत्तर के दशक में नवरंगपुरा स्पोर्ट्स क्लब के प्रोग्राम में बतौर चीफ गेस्ट गए थे डिमपल को देखते ही राजेश खन्ना उनके दिवाने हो गए यहीं से राजेश और डिमपल की लफ स्टोरी की शुरुआत हुई दोनों का अफैर करीब 3 साल तक चला इसके बाद 1973 में डिमपल और राजेश खन्ना ने शादी कर ली इस शादी की खास बात यह थी कि उस वक्त डिमपल महज 16 साल की थी जबकि राजेश खन्ना की उम्र 31 साल थी डिमपल ने फिल्म बॉबी रिलीज होने से पहले ही शादी कर ली थी डोनों की दो बेटियां ट्विंकल और रिंग की खन्ना है डिम्पल और राजेश खन्ना का वेवाहिक जीवन ज्यादे दिनों तक चलना सका एप्रिल 1982 में डिम्पल राजेश खन्ना को छोड़ कर अपनी दोनों बेटियों के साथ पिता के घर रहने लगी राजेश खन्ना का पहला प्यार अंजू महिंद्रू थी जबकि अनीता अडवानी के साथ भी उनके लिविन रिलेशन्शिप की बात सामने आई थी राजेश खन्ना से डिम्पल का पाडिया के अलग होने की वज़ा उनकी व्यक्तिकत स्वतंत्रता थी एक इंटर्व्यू के दौरान डिम्पल ने बताया था कि मैं और बेटियां ऐसे महौल में नहीं रह सकती जहां हमारे विचारों की स्वतंत्रता ना हो राजेश खन्ना से अलग होने के बाद डिम्पल ने एक बार फिर फिल्मों की ओर रुख किया 1985 में डिम्पल फिल्म सागर में एक बार फिर रिशी कपूर और कमल हसन के साथ नजर आई इसके बार डिम्पल के पास फिल्मों को लाइन लग गई और उन्होंने जाबाज, दृष्टी, इंसाफ, रामलखन, क्रांतीवीर, प्रहार और दबंग जैसी कई फिल्मों में काम किया इस बीच डिम्पल का पाडिया ने सनी देवल के साथ आग का गोला, मन्जिल मन्जिल, गुनाह और अरजुन जैसी कई फिल्मों में काम किया डिम्पल और सनी देवल दोनों ही शादी शुदा थे, लेकिन दोनों के बीच अफैर की खबरे आने लगी सनी देवल के शुटिंग लोकेशन पर डिम्पल की मौजूदगी आम बात थी, लेकिन दोनों ने अपने प्यार का कभी भी सारवजनिक इजहार नहीं किया साल 1987 में महेश भट के निर्देशन में बनी फिल्म प्रेम धरम की शुटिंग चल रही थी इस फिल्म में विनोथ खन्ना और डिम्पल का पाडिया मुख्य भूमिका में थे फिल्म में शुटिंग के दौरान एक सीन में डिम्पल और विनोथ खन्ना को एक दूसरे को किस करना था दोनों एक दूसरे को किस करने में इतने खो गए कि निर्देशक महेश भट के कट बोलने के बाद भी दोनों एक दूसरे से अलग नहीं हुए साल 1994 में आई फिल्म क्रांती वीर के लिए डिंपल को फिल्म फियर बेस्ट सपोर्टिंग आक्टर फीमेल का खिताब मिला इसके साथ ही फिल्म रुदाली में डिंपल को सरवर्श्रेष्ट अभी नेतरी के लिए राष्ट पुरुसकार से नवाजा गया